Samrat Choudhary, जिन्हें उनके उपनाम राकेश कुमार के नाम से भी जाना जाता है, एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं, जो वर्तमान में नीतीश कुमार के अधीन बिहार के उपमुख्यमंत्री के रूप में कार्यरत हैं। वे भारतीय जनता पार्टी से बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं। वे मार्च 2023 से भाजपा बिहार राज्य इकाई के पार्टी अध्यक्ष हैं। जन्म 16 नवंबर 1968, आयु 55 वर्ष, मुंगेर। पूर्व पद बिहार सरकार में पंचायती राज मंत्री 2024 से 2024 अधिक। पार्टी भारतीय जनता पार्टी। कार्यालय 2024 तक बिहार के उपमुख्यमंत्री। माता पिता शकुनी चौधरी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। बच्चे एक बेटा और एक बेटी। जीवन। चौधरी कोयरी जाति से हैं और वे लंबे समय से भाजपा का ओबीसी चेहरा रहे हैं। उनका जन्म 16 नवंबर 1968 को मुंगेर के लखनपुर गांव में हुआ था। उनकी मां का नाम पार्वती देवी और पिता का नाम शकुनी चौधरी है। उनका पैतृक गांव मुंगेर जिले के तारापुर प्रखंड के लखनपुर में है। सम्राट राजनेताओं के परिवार से ताल्लुक रखते हैं। उनके पिता शकुनी चौधरी सात बार विधायक और सांसद रह चुके हैं और मां पार्वती देवी तारापुर निर्वाचन क्षेत्र से विधायक रही हैं। अपनी बुनियादी शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने मदुरै कामराज विश्वविद्यालय से उच्च शिक्षा प्राप्त की। राजनीतिक कैरियर। चौधरी ने 1990 में सक्रिय राजनीति में प्रवेश किया और 19 मई 1999 को उन्होंने बिहार सरकार में कृषि मंत्री के रूप में शपथ ली। उन्होंने 2000 और 2010 में परबत्ता विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा और विधायक चुने गए। 2010 में उन्हें बिहार विधानसभा में विपक्षी दल का मुख्य सचेतक बनाया गया। 2 जून 2014 को उन्होंने बिहार सरकार में नगर विकास एवं आवास विभाग के मंत्री के रूप में शपथ ली और कार्यभार संभाला। 2018 में उन्हें भारतीय जनता पार्टी में बिहार प्रदेश का उपाध्यक्ष बनाया गया। भाजपा में शामिल होने से पहले वे राष्ट्रीय जनता दल के साथ साथ जनता दल यूनाइटेड से भी जुड़े रहे हैं। 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में उन्हें राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का स्टार प्रचारक बनाया गया। इसी बीच लालू प्रसाद यादव के जातिगत समीकरण पर विवादित बयान देकर वे विवादों में घिर गए। 2021 में सम्राट को भाजपा कोटे से नीतीश कुमार के विस्तारित मंत्रिमंडल में पंचायती राज मंत्री बनाया गया। उन्होंने 2014 में जीतन राम मांझी मंत्रालय में शहरी विकास और आवास, स्वास्थ्य मंत्री और 1999 में राबड़ी देवी मंत्रालय में मेट्रोलॉजी और बागवानी मंत्री के रूप में भी काम किया है।
पंचायती राज मंत्री के रूप में कार्यकाल। पंचायती राज मंत्री के रूप में Samrat Choudhary का कार्यकाल विवादों और उनके मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र के तहत उनके द्वारा उठाए गए विकासात्मक कदमों का मिश्रण था। मार्च 2021 में उन्होंने बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा के साथ तीखी बहस में उलझने के लिए देशव्यापी ध्यान आकर्षित किया। स्पीकर एक विधायक द्वारा उनके विभाग के कामकाज के बारे में उठाए गए सवाल पर उनका जवाब मांग रहे थे। बाद में उन्होंने सदन की मर्यादा के उल्लंघन के लिए स्पीकर से माफी मांगी। उनके अधीन पंचायती राज मंत्रालय ने बेहतर संगठनात्मक ढांचे को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए, जैसे स्वच्छता विभाग में अधिक कर्मचारियों की भर्ती के साथ साथ आवारा पशुओं के मृत शवों के सुरक्षित निपटान का मार्ग प्रशस्त करना। उनके अधीन मंत्रालय ने अन्य मंत्रिस्तरीय विभागों से अंतर्विभागीय समर्थन लेने की भी योजना बनाई। उन पर चुनाव में अनुचित प्रभाव या प्रतिरूपण से संबंधित आरोप और लोक सेवक द्वारा विधिवत प्रख्यापित आदेश की अवज्ञा का आरोप लगाया गया है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष। मार्च 2023 में चौधरी को संजय जायसवाल की जगह बिहार राज्य के लिए भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। राजनीतिक विश्लेषकों के अनुसार पार्टी नेतृत्व द्वारा यह कदम कुशवाहा या कोयरी जाति के मतदाताओं के बीच मजबूत आधार बनाने के लिए उठाया गया था, जिसका बिहार के कई जिलों में दबदबा था और जो राज्य में यादवों के बाद दूसरे सबसे बड़े जाति समूह के रूप में दर्ज किए गए थे। भाजपा के राज्य प्रमुख के पद पर उनकी नियुक्ति के बाद राबड़ी देवी ने टिप्पणी की, ऐसा लगता है कि भाजपा ने बनियों से मुंह मोड़ लिया है और इसीलिए उन्होंने एक महतो को अध्यक्ष पद पर बिठाया है। पार्टी के राज्य प्रमुख के रूप में नियुक्ति के बाद चौधरी ने बिहार में भाजपा का नेतृत्व किया। कथित तौर पर उन्होंने विभिन्न अवसरों पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर मौखिक हमला किया। मई 2023 में जब वह सासाराम में रामनवमी हिंसा में अपनी भूमिका के लिए जेल में बंद भाजपा के पूर्व पांच बार विधायक जवाहर प्रसाद से मिलने की कोशिश कर रहे थे, तो उन्हें अधिकारियों ने रोक दिया। तीन मई 2023 को प्रेस को दिए गए एक बयान में चौधरी ने नीतीश कुमार पर अपराधियों को बढ़ावा देने और संतों को निशाना बनाने का आरोप लगाया। उन्होंने अपने दावे के समर्थन में पूर्व सांसद और दोषी अपराधी आनंद मोहन सिंह की रिहाई की घटना का हवाला दिया। 2023 में बेगूसराय में भाजपा राजनीतिक कार्यकर्ताओं की एक सभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने चौधरी को 2025 के बिहार विधानसभा चुनावों के लिए भाजपा के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में पेश किया। जुलाई 2023 विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व चौधरी और सिन्हा ने भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ किया। हालांकि जब भीड़ डाक बंगला चौराहे पर पहुंची तो पटना पुलिस ने भाजपा कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज शुरू कर दिया। जहानाबाद के भाजपा कार्यकर्ता की गंभीर चोटों के कारण मौत हो गई, जबकि जनार्दन सिंह सिग्रीवाल जैसे कई अन्य नेताओं को भी पीटा गया।
विरोध प्रदर्शन के बाद चौधरी ने अपने बयान में अपने कार्यकर्ता की मौत के लिए नीतीश कुमार की मौजूदा सरकार को जिम्मेदार ठहराया। भाजपा नेता नीतीश कुमार सरकार की शिक्षक भर्ती नीति और निवास मुद्दे के खिलाफ भी प्रदर्शन कर रहे थे। सरकार ने बिहार राज्य के बाहर के उम्मीदवारों को भर्ती परीक्षा देने की अनुमति दी थी, इसलिए राज्य के स्थानीय उम्मीदवारों के एक वर्ग में असंतोष था। हालाँकि चौधरी सहित भाजपा के सभी प्रमुख राज्य नेताओं को विरोध के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया। चौधरी अपने बेबाक स्वभाव के लिए भी जाने जाते हैं। मई 2023 में उन्होंने आरोप लगाया कि जनता दल यूनाइटेड जेडीयू के अध्यक्ष ललन सिंह ने उनके लोकसभा क्षेत्र मुंगेर में आयोजित एक भोज में शराब परोसी है, यह जानते हुए भी कि बिहार सरकार ने 2016 से शराब पर प्रतिबंध लगा दिया है। उनकी टिप्पणी के लिए जेडीयू नेताओं ने उनकी आलोचना की थी। जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा ने पार्टी की एक बैठक में उनके खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पारित किया। कुशवाहा ने यह भी टिप्पणी की कि एक राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखने के बावजूद चौधरी में एक राजनेता के लिए आवश्यक शालीनता का अभाव है। विभिन्न अवसरों पर चौधरी ने खुद के अलावा किसी भी कुशवाहा या कुर्मी नेता को बढ़ावा नहीं देने के लिए नीतीश कुमार की आलोचना की थी। उन्होंने कुमार पर अपने फायदे के लिए अपने साथियों का इस्तेमाल करने का भी आरोप लगाया। मार्च 2023 में चौधरी के भाजपा की राज्य शाखा के प्रमुख बनने के तुरंत बाद पटना में भाजपा के राजनीतिक कार्यकर्ताओं के एक समूह द्वारा पोस्टर लगाए गए, जिसमें चौधरी की तुलना उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से की गई। मीडिया द्वारा संपर्क किए जाने पर पूर्व उपमुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद जैसे वरिष्ठ भाजपा नेताओं ने इस तुलना पर सीधी टिप्पणी करने से परहेज किया। दूसरी ओर जेडीयू ने भाजपा पर अपने पुराने वफादार पार्टी नेताओं से बचने और किसी ऐसे व्यक्ति को बढ़ावा देने का आरोप लगाया जो पार्टी के लिए कभी-कभी बाहरी व्यक्ति होता है। चौधरी ने भाजपा के राज्य प्रमुख के रूप में अपनी नई भूमिका में बिहार विधानसभा के अंदर और बाहर दोनों जगह नीतीश कुमार और उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को घेरना जारी रखा। लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल में भूमि के बदले नौकरी योजना के संबंध में यादव के खिलाफ आरोप पत्र दायर होने के बाद वे तेजस्वी यादव के इस्तीफे की मांग करने में मुखर हो गए, एक योजना जिसमें लोगों को नौकरी देने के बदले में जमीन का विनियोग किया गया था। चौधरी प्रतीकात्मकता की राजनीति में भी लगे हुए थे। उन्होंने अपने सिर पर पगड़ी पहन रखी थी और संकल्प लिया था कि जिस दिन नीतीश कुमार बिहार राज्य के प्रधानमंत्री पद से हटेंगे, उस दिन इसे उतार देंगे।